Friend, welcome back to my channel cooking with confidence. तो आज शिवरात्रि है और आप सभी को शिवरात्रि की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ। तो आज मैंने छोटा सा मिनी ब्लॉग शूट किया है घर से लेकर मंदिर तक का। तो चलिए देखते हैं मैंने इसे कैसे शूट किया है। तो सबसे पहले मैं रेडी हो चुकी हूँ और यहाँ सुबह के आठ बजे है और मैं प्रसाद बना रही हूँ भगवान जी के लिए। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ा चम्मच देसी घी डाला है, कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट डाले हैं, इनको सबको मैं बढ़िया से फ्राई कर लूँगी। मैं बनाने वाली हूँ सूजी का हलवा। तो ये देखिए हमारे जो ड्राई फ्रूट है वो बढ़िया से फ्राई हो गए हैं और इन्हें मैं निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। उसके बाद हम इसमें ही सूजी को फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सूजी इसमें डाल दी है और अच्छी तरह से भून लूँगी मैं। तो यहाँ मैं सूजी को बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं कर रही हूँ, बस हल्का सा ही भून रही हूँ, क्योंकि मैं हलवे को थोड़ा सा वाइट वाइट रखना चाहती हूँ। तो ये देखिए हमारी जो सूजी है वो बढ़िया से भून गई है और जो घी है वो साइड से निकलना स्टार्ट हो गया है। तो हमारी सूजी भून गई है, ये देखिए। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ पानी। तो मेज़रमेंट आप देख सकते हैं, जिस छोटे से कप से मैंने इसमें सूजी डाली थी उसी मेज़रमेंट से मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। तो ये मैंने दो कप डाल दिया है, एक और कप यानी कि मैं चार कप पानी डाल रही हूँ, एक कप सूजी और चार कप पानी। तो चार कप मैंने पानी डाल दिया है, ये देखिए। और अच्छी तरह से मैं इसे मिक्स कर दूंगी। तो हमारी जो सूजी है वो पानी के साथ अच्छे से मिल गई है और बढ़िया से हमारी सूजी बॉयल होना स्टार्ट हो गई है, ये देखिए। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ, मैंने दो इलायची को कूट कर रखा था, तो इलायची मैंने डाल दी है फ्लेवर के लिए, इससे हमारे हलवे में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और ये देखिए जो हमारी सूजी है वो बढ़िया से बॉईल होना स्टार्ट हो गई है, ये देखिए। और अब मैं डाल देती हूँ इसमें चीनी। तो हमारी सूजी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है और चीनी डाल देती हूँ मैं। तो ये होगी लगभग दो बड़े चम्मच, यानी कि जो मेज़रमेंट हमने रखा है ना उससे छोटे कप से भर के मैंने इसमें चीनी डाली है। तो चीनी को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए बढ़िया से चीनी हमारी घुल गई है सूजी के साथ में। और मुझे हलवे को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, मैं थोड़ा सा ही इसे पतला पतला रखूँगी। तो ये देखिए मैंने इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट फ्राई करके रखे थे वो डाल दिए हैं। ये देखिए हमारा जो हलवा है वो बढ़िया से बनकर रेडी हो गया है और मैं प्रसाद के लिए थोड़ा सा हलवा निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने एक छोटे से बोल में हलवा निकाल लिया है। तो ये प्रसाद मैं पहले घर में भगवान जी को चढ़ाने वाली हूँ और यही प्रसाद मैं मंदिर में लेकर जाने वाली हूँ शंकर जी को चढ़ाने के लिए। तो ये देखिए प्रसाद मैंने एक बोल में निकाल लिया है, थोड़ा सा निकाल लिया है। मंदिर में इतना ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता है कि हम भगवान को चढ़ा पाएँ, तो सिर्फ मैं उनको दिख, दिखाकर ही ये प्रसाद वापस लेकर आ जाऊंगी। तो ये देखिए मैं अपने मंदिर में आ गई हूँ और मैंने यहाँ भगवान जी की पूजा कर ली है, ये देखिए। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा प्रसाद जो है कि आ, सब लोगों को थोड़ा थोड़ा सा प्रसाद दिखा दिया है।
तो यहाँ मेरी घर में जो पूजा है वो हो गई है और मैं थोड़ा सा लेट हो गई थी, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी ही भगवान की पूजा कर ली। पहले ही मैंने भगवान जी को नहला दिया था और जो पूजा होती है वो पहले ही कर ली थी। उसके बाद सिर्फ़ प्रसाद रह गया था बनाने के लिए तो ये मैंने प्रसाद बनाया है सूजी का हलवा और भगवान जी को प्रसाद चढ़ा दिया है। और अब मैं निकल चुकी हूँ मंदिर के लिए। तो ये देखिए हम मंदिर आ गए हैं। ये भोपाल का भोजपुर मंदिर है। ये भोपाल से काफ़ी दूर है, लगभग बीस से पच्चीस किलोमीटर दूर है। और ये देखिए हम लोग मंदिर आ चुके हैं। आप लोग भी अगर भोपाल से हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन भोजपुर मंदिर गया है शंकर जी के दर्शन करने के लिए। तो मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ थी, इतनी ज़्यादा। ये देखिए ये मैं चली जा रही हूँ धीरे से निकलते हुए, क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा थी। बहुत मुश्किल से हम लोग मंदिर के अंदर पहुँच पाए। ये देखिए ये बाहर का नज़ारा है, हम लोग लाइन लगाकर बाहर खड़े हुए थे और यहाँ पर बहुत सारे बंदर थे, तो सब लोग बंदर को देख देख कर बहुत ही ज़्यादा खुश हो रहे थे। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए आपको देखेंगे, ये देखिए ये दो तीन बंदर यहाँ पर बैठे हुए हैं। और अब हम आगे जाएँगे तो वहाँ पर एक छोटा सा बंदर था, तो मेरी बेटी इसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। ये देखिए, और अब हम पहुँच चुके हैं मंदिर में, तो मैं आपको दर्शन करवाती हूँ। ये देखिए हमारे जो शंकर जी हैं उनके आपको दर्शन मैंने करवा दिए हैं और अब हमने दर्शन कर लिए हैं और मैं बाहर आ गई हूँ मंदिर से। तो फ्रेंड आपको मेरा छोटा सा मिनी ब्लॉग कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप भोपाल से हैं और भोजपुर मंदिर आप गए हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कमेंट में हर हर महादेव ज़रूर लिखिएगा। तो मैं मंदिर के बाहर आ गई हूँ, यहाँ पर काफ़ी सारे लोग बैठे हुए थे, तो मैंने सबको थोड़े-थोड़े पैसे दिए जितने मुझसे हो सकते थे, और जो भी लेडीज़ थी मैंने सब लोगों का आशीर्वाद लिया। तो आपको मेरा महाशिवरात्रि स्पेशल मिनी ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप सभी को happy Mahashivratri. So take care, bye bye.